यहाँ पर आप स्कोरिंग गाइड देख सकते हैं और इसी के आधार पर पूरे प्रश्न पत्र को चेक किया जाता है। टीचर अपने हिसाब से नंबर नहीं देते हैं, उनको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, उसके हिसाब से ही चेकिंग होती है। तो यहाँ पर जो एमसीक्यू बेस्ड प्रश्न है उसमें आपका जो सही विकल्प है, मान लीजिए पहला जो प्रश्न था उसमें सी विकल्प सही था तो आपको चार लेवल मिलेगा, क्योंकि या तो वो सही होता है या गलत होता है, तो यहाँ पर वेरिएशन नहीं है। ऐसे ही दूसरे प्रश्न में ए विकल्प सही था तो इसका दो लेवल है, यहाँ पर सी विकल्प सही था तो चार लेवल है। और जो आपका रिटर्न वाला उत्तर था उसमें आप ध्यान से देखिए कि जो बच्चा पूरा स्पष्ट करके पॉइंट लिखेगा उसको छः लेवल पर रखा जाएगा। जो बच्चा पूरे पॉइंट ना लिख के सिर्फ दो बिंदु लिख रहा है उसको चार लेवल पे लिखा जाएगा, सिर्फ एक ही एक ही बिंदु लिख रहा है। और जो एक ही बिंदु लिख रहा है उसको दो लेवल पर, और कोई भी उत्तर नहीं देता है उसका जीरो लेवल, यानी कि एक ही प्रश्न पे आपको जीरो मिल सकता है, दो मिल सकता है, चार मिल सकता है, छः मिल सकता है। तो आपको अपना लिखने का स्टाइल बहुत अच्छा रखना है, जो पूछा गया है वो पूरा लिखना है, विस्तार से लिखना है। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं हाईएस्ट लेवल चार है, फिर दो है और जीरो है। तो मान लीजिए जो प्रश्न पाँच है किसी बच्चे को जीरो भी मिल सकता है, दो भी मिल सकता है और चार भी मिल सकता है। तो एक ही प्रश्न में तीन लेवल हैं। तो इस बात को आपको समझना है। एमसीक्यू में एक ही फिक्स लेवल है, यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आप देखिए या तो चार लेवल मिलेगा या छः मिलेगा, या गलत लिखेंगे तो आपको जीरो लेवल मिलेगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि पूरा विस्तार से आपने उत्तर देना है। और यहाँ पर जो रिटर्न वाले उत्तर हैं उनमें बहुत लेवल हैं, वेरिएशन है और हाईएस्ट लेवल उसी बच्चे को मिलेगा, और हाईएस्ट लेवल उसी बच्चे को मिलेगा जो विस्तार से जो पूछा गया है वो पूरा लिखेगा। अंत में आप देखिए जो आपका प्रश्न संख्या इकतीस, बत्तीस और तैंतीस थे, जिसमें आपने साक्षात्कार, जीवनी, पत्र लेखन और रिपोर्ताज लिखना था, वहाँ पर आप देखिए सारे लेवल्स हैं। यानी कि मान लीजिए प्रश्न संख्या बत्तीस है, इसमें आप देखिए सारे बिंदु लागू होंगे, यानी कि जो बहुत अच्छा लिखेगा उसको आठ लेवल भी मिल सकता है, सात भी मिल सकता है, छः भी मिल सकता है, पाँच भी, चार भी, तीन भी, दो भी, एक भी और जीरो। तो यानी कि वहाँ जीरो से लेके एट लेवल हैं, सारे एप्लीकेबल हैं। यानी कि जो बच्चा जितना अच्छा लिखेगा, सबसे बेस्ट लिखेगा उसको एट मिलेगा, अगर थोड़ा सा कम लिखता है तो सात मिल सकता है, छः भी मिल सकता है, पाँच भी मिल सकता है, चार भी मिल सकता है, तीन भी, दो भी, एक भी, और कुछ भी नहीं लिखेगा या गलत लिखेगा तो जीरो। तो कितना वेरिएशन है, यानी कि सही या गलत नहीं है कि बच्चे ने सही किया है तो पूरे नंबर मिल गए, गलत किया है तो नहीं मिले। यहाँ पर आपके लेवल्स हैं, तो लेवल्स के हिसाब से आपको तैयारी करनी है, स्मार्ट मैनेजमेंट करना है। तो ये आपकी स्कोरिंग गाइड थी। मुझे आशा है कि आपको थोड़ा अंदाज़ा लग गया होगा।